गायत्री परिवार आह्वान पर जिला संस्कार मंच के तत्वाधान में कोरोना संक्रमण से मुक्ति के लिए यज्ञ किया गया। कोरोना वायरस के संक्रमण से बचाव के लिए घरों में रहकर भी तरह तरह के उपाय कर रहे हैं। रविवार को शहर के कस्बा स्थित माता मंदिर में गायत्री परिवार के आह्वान पर जिला संस्कार मंच के पदाधिकारियों और श्रद्धालुओं ने सुबह यज्ञ किया और शाम को विशेष आरती की। इस संबंध में जानकारी देते हुए जिला संस्कार मंच के राजेश भूरा यादव और जिला अध्यक्ष उपाध्यक्ष नरेंद्र डाबी ने बताया, एक साथ सामूहिक यज्ञ के प्रभाव से आत्मबल संवर्धन, आस्थाओं का परिशोधन, वातावरण परिष्कार, कोरोना संकट निवारण से लाभ मिलेगा। विश्व में सुख, शांति, समृद्धि एवं मानव प्राणी मात्र के कल्याण के लिए एक जून को भी विशेष यज्ञ होगा। मानव प्राणी मात्र के कल्याण के लिए एक जून को भी विशेष यज्ञ होगा। जिला संस्कार मंच ने सभी श्रद्धालुओं से अनुरोध किया है कि कोरोना संक्रमण से बचाव के लिए अब सिर्फ़ भगवान का ही सहारा रह गया है, इसलिए भगवान की पूजा अर्चना की जाए। रविवार को आयोजित यज्ञ कार्यक्रम में मंच के वरिष्ठ पदाधिकारी हरीश आर्य ने बताया कि वैदिक यज्ञ विधि के विधान की खूबी यह है कि इससे केवल रोगाणु ही नष्ट होते हैं, जीवन के लिए उपयोगी जीवाणुओं को नुकसान नहीं होता, इसलिए यज्ञ से वातावरण रोग मुक्त होता है। इस समय यज्ञ करने से आने वाली बीमारियों से भी बचाव होगा। चावल, घी, शक्कर, जौ, तेज पत्ता, पीपल पत्ते, मसाले पत्ते, नीम पत्ते, गूगल तेज, लौंग, गिलोय, तुलसी पत्र आदि की हवन सामग्री बनाकर कोरोना वायरस को दूर करने के लिए औषधीय यज्ञ से इम्यूनिटी में वृद्धि करता है। रविवार और सोमवार को गायत्री परिवार के आह्वान पर शहर सहित आसपास के स्थानों पर उक्त कार्यक्रम दो दिन किया जाएगा। इसमें सोमवार को भी कार्यक्रम किया जाएगा। इस मौके पर वरिष्ठ समाजसेवी प्रीतम दयाल चौरसिया, संजू खत्री, बेनी प्रसाद भारती, लोकेश खत्री, शुभम यादव, अनिल यादव, छोटू यादव, सोनू खत्री, मंजू यादव, लक्ष्मी यादव, शांति यादव, विशाखा और कुसुम बाई आदि शामिल थे। सीहोर से मनोज की रिपोर्ट।